हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कि पंजाब नेशनल बैंक का जो KYC का फॉर्म होता है, इस फॉर्म को कैसे फिलअप किया जाता है। कुछ इस तरह का ये फॉर्म होता है, आप देख सकते हैं। इस तरह का ये आपको फॉर्म मिल जाएगा, आपको बैंक में मिल जाएगा, नहीं तो आप इसको आप गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। PNB KYC form download करके आपको सर्च करना है और पीडीएफ में आपको दिख जाएगा, इसको आपको डाउनलोड करके आपको प्रिंट करके निकलवा लेना है, नहीं तो फिर आपको ब्रांच में मिल जाएगा। तो KYC आपको पता होगा कि किस लिए ज़रूरत पड़ता है। KYC होता है कि आपका बैंक से बहुत दिनों से ट्रांजैक्शन आप नहीं करते हैं और कोई लेन देन नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट को लॉक कर दिया जाता है। इसीलिए आपको KYC form फिलअप करके आपको उस अकाउंट को फिर से आपको चालू करवाना पड़ता है। तो चलिए आज की वीडियो में बताते हैं आपको कि इस KYC form को कैसे फिलअप करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, मैंने यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर लिया, आप देख सकते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि आपको कैसे इस फॉर्म को फिलअप करना है। सबसे पहले आपको कस्टमर आईडी आपको दिख जाएगा। उससे पहले आपको यहाँ पे सबसे पहले आपको ब्रांच का नाम लिख लेना है। डी नंबर में आपको ब्लैंक छोड़ देना है, यहाँ पे बैंक वाले खुद ही इसको फिलअप कर लेंगे। उसके बाद आपको कस्टमर आईडी में सबसे पहले आपका कस्टमर आईडी आपको कहाँ मिलेगा, आपको जो आपका जो पासबुक होता है उसका फ्रंट पेज को जैसे ही ओपन करेंगे वहीं पे आपका जिसमें कि सारा डिटेल लिखा हुआ रहता है वहीं पे आपको customer ID, IFSC code ये वहीं पे रहता है, आपका कस्टमर आईडी मिल जाएगा। कस्टमर आईडी वहाँ से आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना है। उसके बाद आपको name of account holder, account holder का नाम यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद फादर नेम, वाइफ ऑफ यहाँ पे केयर ऑफ में, तो लड़की रहेंगे तो यहाँ पे वाइफ ऑफ करके हस्बैंड का नाम लिखना होगा। तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है सन ऑफ करके यहाँ पे फादर नेम लिख लेना है। उसके बाद अकाउंट नंबर आपको सेम टू सेम यहाँ पे फिलअप कर लेना है। उसके बाद नीचे में आपको यहाँ पे एक दो तीन चार, चार जगह सिग्नेचर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज़ यहाँ पे फ़ोटो आपको यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट में फादर्स नेम हो गया, यहाँ पे आपको मदर्स नेम दे देना है। उसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस आपसे पूछा जा रहा है, मैरिड है अनमैरिड है। मैरिड डालेंगे तो यहाँ पे आपको अपना पत्नी का नाम लिखना होगा, अनमैरिड है तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं लिखना होगा। उसके बाद place and city of birth, जहाँ पे आपका जन्म हुआ है उस, उस जगह का नाम आपको यहाँ पे लिखना है, उस सिटी का नाम लिखना है। उसके बाद आपका जेंडर यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद आपसे प्रोफेशन आपसे पूछा जा रहा है और ऑक्यूपेशन आपसे पूछा जा रहा है, आपका व्यवसाय क्या है। तो मैंने यहाँ पे स्टूडेंट डाला है। अगर आप कोई जॉब करते होंगे तो उस जॉब का यहाँ पे नाम लिखना है, जैसे कि प्राइवेट सेक्टर होगा, गवर्नमेंट जॉब होगा तो यहाँ पे आपको देना होगा। उसके बाद आपको अगर कोई जॉब देंगे तो आपका टोटल एनुअल इनकम आपको यहाँ पे देना होगा। तो मैंने स्टूडेंट डाला है तो यहाँ पे मैंने जीरो रखा है। उसके बाद आपका एड्रेस वाला सेक्शन में आपको village, post office, police station, district और पिन कोड यहाँ पे ये आपका कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर आपका सेम है तो यहाँ पे आपको सेम एज एबव लिख लेना है, तो ऊपर वाला से सेम टू सेम हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है, ईमेल आईडी दे देना है। उसके बाद आपको अपना आधार नंबर दे देना है, पैन नंबर और फॉर्म सिक्सटी। पैन नंबर है तो सिर्फ आपको पैन नंबर देना होगा, अगर पैन नंबर नहीं है तो फॉर्म सिक्सटी एक करके फॉर्म आता है उसको फिलअप करके इसके साथ आपको अटैच करके देना होगा। उसके बाद any other ID, address proof, passport, DL, voter ID जो भी है तो यहाँ पे मैंने वोटर आईडी दे दिया है। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस प्रूफ के लिए आधार और आईडी प्रूफ के लिए वोटर आईडी।
आप कोई और भी डॉक्यूमेंट दे, दे सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, इसको आप पढ़ लेंगे। उसके बाद नीचे में आपको सिग्नेचर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे डेट डालना है। डेट डालने के बाद यहाँ जो फॉर्म होगा KYC का, जो PNB का, ये कंप्लीट हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे KYC form यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। इसको आप दोबारा से भी देख लेंगे, अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आएगा तो इसको आप दोबारा भी इसको देख लीजिएगा। उसके बाद ही, उसके बाद ही आप सही से फॉर्म को फिलअप कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे इस फॉर्म को कंप्लीट कर दिया है। तो इस तरह से आप आसानी से इस जो PNB ka KYC form होता है आसानी से फिलअप कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो में समझ में आ गया होगा कि इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना है। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाकी अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, मैं आपको पूरा कोशिश करूँगा उसका जवाब देने का। तो बस इस वीडियो में इतना ही था, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।